स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा चार से पाँच है प्रयास कार्य पुस्तिका गणित का आकलन नंबर पाँच, कार्यपत्रक नंबर उन्नीस और बीस एक ही वीडियो के अंदर, जो कि पेज नंबर 111, 112 और 113 पर हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सही कथन पर निशान लगाना है। ऊपर से देखने पर ये आयत दिखेगा, बिल्कुल सही है। ये ऊपर से दिखने पर त्रिकोण दिखेगा, गलत है। अगला देखिए, दी गई आकृतियों को दिखने वाली एक एक वस्तु का नाम लिखिए। ड्रम, थाली, चौक का डिब्बा, कीप और रबड़। अगला है, दी गई रंगोली में खड़ी, आड़ी और तिरछी रेखाओं और वक्र रेखाओं को मिलाकर गिनकर लिखना है। खड़ी रेखाएं चार, आड़ी दो, वक्र चार, तिरछी सोलह। अगला है, दी गई आकृतियों में कितने कोने और भुजाएं हैं गिनकर बताने हैं। कोने पाँच भुजाएं दस, कोने छः भुजाएं छः, कोने छः भुजाएं पाँच, कोने पाँच भुजाएं पाँच, कोने दो भुजाएं दो। अगला देखिए, दी गई आकृतियों में विकर्ण खींचकर बताने हैं। तो दोनों कोनों को मिला देंगे इस प्रकार से, इसी में भी, इसमें भी, और इसमें हम सभी को मिलाएंगे इस प्रकार से। आप देखिए, कंफ्यूज नहीं होना, इस प्रकार से मिलाना है आप। मैं आपको बड़ा करके भी दिखा सकता हूँ, इस प्रकार से आपको मिलाना है ये। अगला देखते हैं कार्यपत्रक नंबर उन्नीस। अनुमान लगाकर बताइए कि दी गई वस्तुओं की लंबाई कितने सेंटीमीटर होगी। सौ सेंटीमीटर, पंद्रह, पंद्रह, दो और सौ। अगला देखिए, टीवी की लंबाई हम टीवी की चौड़ाई इकाई में नापते हैं सेंटीमीटर में। जूते की लंबाई सेंटीमीटर, नाखून की लंबाई सेंटीमीटर, बैट की लंबाई सेंटीमीटर, चारपाई की लंबाई मीटर में, घर से स्कूल की दूरी किलोमीटर में। अगला है कार्यपत्रक नंबर बीस। स्केल पर कुछ वस्तुओं की लंबाई को दर्शाया गया है, हमें बताना है ये कितनी सेंटीमीटर। तीन, पत्ती तीन सेंटीमीटर है, पेपर क्लिप दो सेंटीमीटर, रबड़ एक सेंटीमीटर। अगला है पेंसिल चौदह, मार्कर नौ पॉइंट पाँच, रोड बारह, लाइन है सोलह सेंटीमीटर की, चाबी आठ पॉइंट पाँच और कील बारह पॉइंट पाँच। अगला देखिए, दिए गए स्केल पर एक पेंसिल और शॉर्पनर की लंबाई को दर्शाया गया है। बताइए शॉर्पनर से पेंसिल, शॉर्पनर पेंसिल से कितने सेंटीमीटर छोटी है। तो पाँच में से दो घटा देंगे, तीन सेंटीमीटर छोटी है। अगला है, दर्शाई गई रेखाओं को देखिए और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। सबसे लंबी रेखा की लंबाई लिखिए, कितनी है लंबाई, लंबाई लिखनी है तो चौथे वाले की है, कितनी सेंटीमीटर है, एक, दो और तीन सेंटीमीटर। तो तीन सेंटीमीटर हम उत्तर लिख देंगे इसका, चौथी वाली रेखा है। अगला है, सबसे छोटी रेखा की लंबाई कितनी है। देखिए पहली सबसे छोटी है तो डेढ़ सेंटीमीटर है, तो कितनी हो जाएगी, एक पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। अब सबसे लंबी रेखा से सबसे छोटी लंब सबसे छोटी रेखा कितने सेंटीमीटर बड़ी है, तो तीन में से डेढ़ को घटा देंगे, डेढ़ सेंटीमीटर उत्तर आ जाएगा। तो बच्चों ये था हमारा आज का सेशन, जिसमें हमने आकलन नंबर बारह, आकलन नंबर पाँच, कार्यपत्रक नंबर उन्नीस और बीस किए हैं एक ही वीडियो में। तो जुड़ रहिए चैनल से, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।